कॉंग्रेस पार्टी इस बार चुनाओ दबा के लड़ रही है और गुजराथ की जो जनता है वो भी बीजेपी से गुस्सा है बहुत सारे वाइदे किये वाइदे पूरे नहीं हुए तो यह फीलिंग है मगर वहाँ जाने से पहले में मैं दो शब्द आपको बताना चाहता हो कल मेरी बेहन मेरे घर आई और कहती है कि यह क्या हो रहा है तो मैंने का मतलब कहती है किचन में गई कहती है सब कुछ तुमारे किचन में गुजराती है खाकरा गुजराती अचार गुजराती मुंपली गुजराती तो आपने पिछले दो महीने में कि मेरी आदब में खराब कर दी है मेरा वेट बढ़ता जा रहा है तो इसके लिए आपको दिल से धन्यवाद कहना चाहता हूं और आपने मुझे पिछले दिनों में सिखाया भी काफी है आपसे मिलकर किसानों से मिलकर सूरत में जो मुझे लोग मिले जिनसे मैंने बात्चीत की उनसे मुझे काफी सीखने को मिला आम तोर से चुनाओं की लड़ाई है हम बीजेपी के खिलाब लड़ रहे हैं विचारधारा की लड़ाई है मगर मुझे काफी फाइदा मिला है आपके दिल की बात सुनने को मिली गहराई से समझने को मिली और गुजराथ में क्या-क्या बगलना है वो भी सुनने को मिला और ज़रूर हमारे नेताओं से मिला हमारे सीमियर नेता बैठे हैं उनसे बातचीत हुई हमारे कॉंग्रेस के लोकल नेता हैं उनसे बातचीत हुई उससे फाइदा मिला मगर सबसे ज़्यादा जो आंगनवारी महिना हैं किसान है आप सब लोग हो गुजराथ की जनता आप से मुझे बहुत सीखने को मिला मैंने कल मोदी जी का भाशन देखा पुरा नहीं देखा मगर मैंने देखा और मैं सुन रहा था और भाशन में साथ परसेंट समय मोदी जी ने कॉंग्रेस पार्टी के बारे में बोला मेरे बारे में बोला कॉंग्रेस पार्टी ये है कॉंग्रेस पार्टी वो है देखिए यह जो चुनाव है यह ना बीजेपी के बारे में ना कॉंग्रेस पार्टी के बारे में ना नरेंद्र मोधी जी के बारे में ना राहूल गांदी के बारे में यह एक चुनाव जो है यह सिर्फ एक चीज के बारे में है गुजरात की जंता के भुविश्य के बारे में और कल कल पूरे भाशन में नरे प्रमोदी जी ने आपके भुविश्य की बात नहीं कि मैंने सुना कि गुजरात के लिए भुविश्य में बीजेपी क्या करना चाहती है और कैसे करना चाहती है जबूर अपने भाशन में बोलूँगा कि पिछले पाट सालों में दस सालों में बाइस सालों में बीजेपी ने ये ये नहीं किया और वो तो चुनाओं में हम बोलेंगे ही बोलेंगे मगर दूसरी कम ही ये है कि हमने मैनिफेस्टो बनाया सैं पिट्रोडा जी ने मिस्त्री जी ने सोलांकी जी ने और ये सब कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं मैं आपको बता सकता हूँ इसमें गुजराज की जंता की आवाज है और कैसे डाली हमने आवाज आपसे पूछ पूछ कर बैट कर आपके साथ किसानों से बैट कर साथ बैट कर उनसे पूछ कर भैया बताओ क्या है किसानों ने आवे कहा देखिए राउल जी सही MSP नहीं मिलती दाम नहीं मिलता है तो हमारे मैनिफेस्टो में लिखा है आपको सही दाम मिलेगा और सिर्फ सही दाम नहीं मिलेगा पहले आपको बता दिया जाएगा कि इस सीजन में आपको इतना दाम मिलेगा कि जो आपके दिल में जो डर डर है वो कम हो हर गर के पास हम गए और हमने पूछा बताईए क्या कर सकते हैं आपके लिए कुछ दिन पहले मेरी एक मीटिंग में एक महिला खड़ी होती है कहती है देखे राहूल जी दाम बढ़ते जाते हैं रो रही थी प्रेस वालों ने देखा रो रही थी कहती है कि देखे राहूल जी दाम बढ़ते जाते हैं आपके सामने जो समस्या है वो गुजराथ में किसी के सामने नहीं होनी जाए ऐसे हम एक भी महिरा नहीं देखना चाहते हैं जो यह कह सकती है जो आपने मुझे कहा और जो आप जैसे आज रो रहे हैं आप जैसे रो रहे हैं वैसे कभी नहीं हो सकता है दुजराथ में हम नहीं होने नहीं होने तो हमारे मैने प्रेस्टों में लिखा है कि लोगों की पे बढ़ती जाएगी कि अधर वारी महिनाओं से बात की बहिया ये डोल अभी बात ने बचाना चुनाओ के बात अगद अलग लोगों से अमने बात कि और आपने हमें बताया कि बहिया देखिए हमें ये ये चाहिए ये काम बीजेपी नहीं किया इसलिए बाशन में साथ प्रतिश्रत समय नरेंद्र मोधी जी कॉंग्रेस के बारे में बात कर सकते हैं ये चुनाओ गुजरात की जनता का चुनाओ है गुजरात की जनता के सामने अग्रेस पार्टी हो चाहिए मैं हूँ हम बहुत चोटी चीज़ है और यह आप के भविश्यता चुनाओ है पिछले 22 सार में क्या हुआ दो तीन सवाल आख से पूछता हूँ 22 सार से हम नर्मदा के पानी की बात सुन रहे हैं आप मुझे बताओ आपको नर्मदा का पानी मिलता है हाँ या ना देखिए 45,000 एकर 45,000 एकर जमीन आपकी जमीन थी गुजराद के किसानों की जमीन थी आपसे जीन कर हाँ आपने नाम लिया मैं नाम नहीं लूँगा एक व्यक्ति को आपने दी 45,000 एकर उसको नर्मदा का पानी दिया उसको पिजली दी आप जाते हो जमीन किस रेट के दिया एक रुपिया प्रती मीटर और महीनों बार उसे व्यक्ति ने आपकी जमीन 3,000 से 5,000 रुपै प्रती मीटर बेची सरकारी कंपनियों को बेची मगर नर्मदा का पानी आपको नहीं में सकता बिजली आपको नहीं में सकते नानो फैक्ट्री लगाई 35,000 करोर रुपै वो नरेंद्र मोदी जी का पैसा नहीं था वो आपका पैसा का 35,000 करोर रुपै सुनिए 35,000 करोर रुपै में हमने मनरेगा चानू किया पूरे देश में मन्ट्रेगा को चलाने के लिए 35,000 करोर रुपे लगे थे उतना ही पैसा नरेंद्र मोधी जी ने एक प्रदेश में एक कमपनी को पकड़ा दिया इंदुस्तान में गूँते हो बाकि हिंदुस्तान में गुंते हो आपने कभी कहीं नैनों देखी है कि कहीं देखी आपने नैनों चलती हुई तो 33,000 क्रोड रुपय आपका गया उसमें भी पानी आपका गया उसमें भी जली आपकी गई कर्जा माती की बात एक लाक 30,000 क्रोड रुपय हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का इन्होंने मात किया है उसका उसका 9,000 करोड रुपय का कर्ज है आप नाम बोला मैं रखाता हूं कितना कर्ज है मेरे पाज लिस्ट है किसे के पास 45,000 करोड रुपय है किसे के पास 50,000 किसे पास 80,000 करोड रुपय है मैंकर जब हम किसान के कर्जा माफ की बात करते हैं जब हिंदुस्तान का किसान घड़ा होता है कहते है बहिया आपने इन लोगों का कर्जा माफ किया दस पंद्रा लोगों का कर्जा माफ किया हमारा भी कर दीजिए तो निरेंगर मोदी जी कहते हैं औरुन जेट्री जी कहते हैं किसान का करजा माफ करना हमारी पॉलिसी नहीं है। सित्री से बात हैं हम समझते हैं मोदी जी जेट्री जी किया आपके पॉलिसी नहीं है। मकर जैसे ही गुजराइट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी दस दिन के अंदर हम पॉलिसी बना देंगे किसाल का परज़ा माँद करने के लिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरा का पूरा काम गुजराइट के किसालों के लिए होना चाहिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आप 33,000 क्रोन रुपे टाटा नेरो पैक्ट्री को दे सकते हो अगर आप 45,000 एकर जमीन गुजराइट के किसान से एक व्यक्ति को देने के लिए चीन सकते हो तो फिर आप किसान का कर्ज़ा भी माँद कर सकते हो जी गुजराइट में एक जगा है आनन्द गुजराइट और आनन्द की महिलाओं से हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं हम कॉंपेटिशन नहीं कर सकते हैं बाकि समचे हम अपना दूद बेच सकते हैं गुजरात में और हिंदुस्तान में हम दूर नहीं बेच सकते हैं। गुजरात मॉडल का मतलब गुजरात की महिलाओं की शक्ति हैं। गुजरात मॉडल का मतलब गुजरात के किसानों की शक्ति का प्रयोग करना। गुजरात मॉडल का मतलब जो सूरत में दिन भर कान करते हैं उनकी शक्ति का प्रयोग करना गुजरात मॉडल का मतलब आपकी जमीन का फाइदा आपको दिना गुजरात मॉडल का मतलब जो गुजरात को लोग चलाते हैं उनकी बिजली उनको वापस देना यह है गुजुरात मॉडल नरेम्र मोदी जी का मॉडल 45,000 एकर एक उज्योपदी को 33,000 क्रोड रुपे टाटा नेनो प्रोजेक्ट इनके 10-15 मित्र है और सब का सब यह इनके लिए करते हैं इसे लिए बोल नहीं पा रहें क्योंकि अगर वो सच्चा ही बोलें तो आपको कहेंगे कि अगर चुनाओ जीतेंगी BJP तो पर रादानी जी के लिए हम यह करेंगे टाटा नेनो जैसे प्रोजेक्ट में हम इतना पैसा डालेंगे मैं सवाल पूछता हूँ मोधिशी से सवाल पूछता हूँ आप से प्रेस वाले हमारे यहां खड़े हैं आपके माधियम से BJP ने पिछले चुनाओं में वाइदा किया था कि 50 लाख घर बनाएंगे गरीबों के लिए तो पहला सवाल है मोधिशी आपने पांच लाख भी घर नहीं बनाएं वाइदा किया था 50 लाख का सच्चाई 5 लाख से कम दूसरा सवाल जब आप यहां आए 20 साल पहले गुजरात का गुजरात पे कर्ज 9000 करोर का था आज तकरीबन 1.5 लाख करोर का कर्ज है यह पैसा कहा गया है आप बताईए तीसरा सवाल शिक्षा के मामले में गुजरात हिंदुस्तान के प्रदेशों की लिस्ट में 26 नंबर पे आता है आप बताईए गुजरात 26 नंबर पे क्यों चौता सवाल आपने तीन रुपे की बिचली के लिए अपने उद्योग पती दोस्तों को 24 रुपे पर यूनिक क्यों दिया मैंने आप से चार सवाल पूछे हैं मैं आपको आप एक और छुप दे देता हूं इन चारों जवालों का जवाल मत दीजिए multiple choice ले लीजिए इन में से एक सवाल का जवाल कर लीजिए मकर मोधी जी जवाब नहीं देंगे मोधी जी सिर्फ पीते हुए समय की बात करेंगे Congress Party की बात करेंगे मकर भविश्य की बात नहीं करेंगे मैं आपको थोड़ा सा भविश्य का बारे में पर बता देता हूं भविश्य में Congress Party क्या करेगी कर्जा माफ करने के बारे में मैंने आपको बता दिया कर्जा माफ करने के बारे मैं आपको बता दिया गेलोट जी यां बेटे हैं जब ये राजिस्तान में चीफ मिनिस्टर थे पूरे राजिस्तान में हस्पतालों में फ्री एलाज होता था दवाईया अप्री में मिलती थी यही काम हम गुजराप में करने जा रहे हैं आज आप जाते हो कोई बिमार होता है, कैंसर होता है दिल का दौरा होता है पूरे के पूरे हस्पतार प्राइवेटाइजड है MRI कराओ X-ray कराओ 1000 रुपए निकालो Operation कराना है तो जेब से पहले लाकों रुपए देओ फिर Operation कराओ यह हम बदलेंगे तोंग्रेस की सरकार आएगी सदार पटेल जी का के नाम का Health Card में हम Free दवाई और कम से कम पैसे में आपका इलाज कराएगे 25 लाक 25 लाक घर हम बना कर गुजराद की गरीब जन्ता को दिलवाएगे और जो हमारी महिलाए है गुजराद की शक्ति है जो लड़कियां स्कूल और कॉलेज में जाती है उनके लिए हम मुफ्त में शिक्षा दिलवाएंगे मगर हम बहा नहीं रुकेंगे मैनेफेस्टों ने बहुत अच्छा बनाया है और पूरे के पूरे मैनेफेस्टों को हम लागू करके दिखाएंगे मगर में बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ देखिए जमीन आपकी है बिज्री आपकी है पानी आपका है और सरकार चलेगी तो पांच-दस उद्योग पतियों के लिए सरकार नहीं चलेगी सरकार चलेगी तो गुजरात के किसानों के लिए चलेगी सूरत में जो व्यापारिये small medium businesses है उनके लिए चलेगी गुजरात के हर वर्ट के लिए युवाओं के लिए महिलाओं के लिए चलेगी और आपको लगेगा 22 साल के बाद आपको पहली बाद लगेगा ये कुछ बद्लावाया है बाह में लगाया और हिदुस्तान के चोरों का पैसा गाले से सफिद में बदल दिया गपर सिंग का एक्स लादू किया आप पर सबनाद चोट माई और इस आन्दी में से एक कंपनी निकलती है बाकि सब कंपनीया खतम हो गई लागों लोग फेरोजगार हो गई एक कंपनी निकलती है एक कंपनी निकलती है जो पचास हजार रुपए को महीनों में असी करोर में बदलती है अमित शाजी के बेटे की कंपनी जै शाजादा खा गया अब पता नहीं क्या है अमित शाजी के बारे में पूरा गुजराच जानता है पूरा गुजराच जानता है पाकिदा समाच जानता है गुजराच जानता है सब जानते है मगर पता निक्या कारण है कि नरेंद्र मोदी जी जो कहते हैं कि मैं ना काओंगा ना काने दूँगा पता निंग क्या कारण है किन नेंद्र मौदी जी के नाग के सामने अमित शाह के बेटे की कंपञी पचास हजर फचास हजर रुपई को असी करोन में बदलती है और देश का चौकिगा है एक शप्ण ही कहता है एक शप्ण भी पता निग क्या है पता निक क्या कारण है कि एक शब्न ही कहते है उसके बाद हिंदुस्तान की सरकार रफाइल जहाज करिकती है 136 जहाज HL कंपणी को कॉंट्रेक्ट दिया जाता है HL कंपणी सरकारी कंपणी है जैसे यहाँ बिजली की कंपणी प्राइबेटाइज कर दी वैसे भी वहाँ 136 जहाज के बज़ाए 36 जहाज की डील हो जाती है HL से जहीन कर नरेंदर मोदी जी के खास एक उद्योग पती को दिया जाता है इस उद्योग पती ने अपनी पूरी जिन्दगी में हवाईजाज नहीं बनाया HL 70 साल से हवाईजाज बना दी इस उद्योग पती में प्रदान मंत्री जी से जाके पूछिए अपने प्रदान मंत्री जी से तीन सवाल पूछे राफाईल के बारे में पहला सवाल प्रदान मंत्री जी आप बताईए जो आपने ये डील बदली हवाईजाज का दाम बढ़ा या कम हुआ दूसरा ये आपने एचेल से चीन कर अपने उद्योग पती मित्रों को दिया ये क्यों दिया किस बेसिस पे दिया क्या कारण था क्योंकि इस उद्योग पती ने अपनी जिंदगी में हवाईजाजनी मिना और एचेल संतर साल से बना ली की सरकार बढाएंगे आपके साब से पर काम करें मैं आपको यहांसे कहता हूँ बिने आपके पूछे बिना आपकी बात सुने कंग्रेस पार्टी का चीफ मिनिस्टर निन्ने नहीं लेगा वो जमी निन्ने लेगा वो आपके बीच में आकर किसानों से मिलकार, उँकी बात सुनकर सूरभ में जो हमारे वियापा नहीं है उनकी बात सुनकर, समझ कर निन्ने लिगा गंपर सिंग टैक्स जैसा नोट बंधी ने, जैसा निन्ने हम नहीं लेंगे हम आपको नुक्सान नहीं कहेंगे आप सब दूर दूर से आए इसके लिए दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद और अंच में जो यहां अर्ट्वेक हुआ था जिन लोगों को नुक्सान हुआ था जो आपको दर्द हुआ था उन सब की हम याद करते हैं और दिल से दिल से उनकी याद करते हैं आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जहें